नमस्कार साथियों, मैं हूं Avinash Sharma, positive builder YouTube channel में आपका स्वागत है। आज मैं आपको जानकारी दूंगा वुडन कॉटेज से जुड़ी हुई। अगर आप भी इस तरह की कंस्ट्रक्शन करना चाहते हैं, वुडन कॉटेज बनवाना चाहते हैं, तो वुडन कॉटेज बनाते समय और बनाने से पहले आपको किन बातों का ध्यान रखना है, इसी के बारे में जो है वो आज इस वीडियो में जानकारी दी जाएगी, ताकि आप भी बड़े नुकसान से बच सकें। वीडियो पर अंत तक बने रहें, आज की जानकारी आपके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। साथियों, वुडन कॉटेज बनाने से पहले आपको हमेशा ध्यान देना है कि आपका प्लॉट जहां पर वुडन कॉटेज बनाया जाएगा वो समतल है या फिर स्टीप है। देखिए, अगर आपका प्लॉट जो है वो समतल है और बारिश के दिनों वहाँ पर पानी रुकता है, तो इस तरह की जगह पर अगर आप वुडन कॉटेज बनाएंगे तो प्लिंथ हाइट जो है, वुडन कॉटेज की जो फाउंडेशन है, जो पत्थर या फिर कंक्रीट से बनाई जाती है, उसकी हाइट जो है वो डेढ़ से दो फीट होनी चाहिए, ताकि जो ग्राउंड वाटर है या बारिश का पानी आपके प्लॉट पे रुकेगा, उसकी वजह से जो है वो आपके स्ट्रक्चर में जो लकड़ी लगी हुई है, जो कॉटेज में लकड़ी लगी है, जो वुड है वो ख़राब ना हो और इसी के साथ जो है वो सीलन जैसी समस्या आपके वुडन कॉटेज में ना आए। तो वुडन कॉटेज की कंस्ट्रक्शन करने से पहले, वुडन कॉटेज को बनाने से पहले, इस तरह के हट बनाने से पहले प्लिंथ हाइट का विशेष तौर से ध्यान रखना है। आपका जो ग्राउंड से आपके प्लिंथ हाइट जो है, आपका जो वुडन कॉटेज है वो डेढ़ से दो फीट ऊपर होना चाहिए, ताकि पानी जो है वो आपके स्ट्रक्चर को ख़राब ना करे। साथियों, जब भी आप वुडन कॉटेज बनाएंगे तो आपको एक महत्वपूर्ण बात का, एक इम्पोर्टेंट पॉइंट का ध्यान रखना है। देखिए, जैसे ही आप वुडन कॉटेज बना रहे हैं तो एक कॉटेज से दूसरे कॉटेज की दूरी जो है वो आठ से दस फीट होनी चाहिए। मान लीजिए किसी कारण से जो है वो आग या फिर फायर आपके कॉटेज में इस तरह के जो है वो शॉर्ट सर्किट होते हैं, जिससे आग लगने के चांसेस बनते हैं या फिर आग लगती है, तो आपका दूसरा कॉटेज जो है, दूसरी प्रॉपर्टी जो है वो ख़राब ना हो और उसमें जो क्लाइंट बैठे हैं या फिर लोग बैठे हैं उन्हें किसी भी तरह की कोई समस्या ना हो। और सेफ्टी को ध्यान में रखते हुए आपको जो है वो वुडन कॉटेज के बीच की दूरी को आठ से दस फीट रखना है। आपके लिए ये बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी है और इसे आपको जो है वो कंस्ट्रक्शन के दौरान ध्यान में रखना है। इसी के साथ साथियों, आपको हमेशा ध्यान देना है, अगर आप जो है वो हिली एरिया में वुडन कॉटेज हट बनाना चाहते हैं, वहाँ पर जो है वो स्नो ज़्यादा गिरती है, बर्फ़ ज़्यादा गिरती है, तो आपको अपने रूफ़ की जो स्लोप है उसे ज़्यादा रखना है, उसे स्टीप रखना है, ताकि वो जो आपकी स्नो है, बर्फ़ है, वो आसानी से जो है वो रूफ से नीचे गिर जाए। तो जब भी आप जो है वो हिली एरिया में कंस्ट्रक्शन करेंगे तो आपको जो है वो रूफ की स्लोप को स्टीप रखना है। अगर आप जो है वो ऐसे एरिया में, प्लेन एरिया में जो है वो कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं जहाँ जहाँ पर स्नो नहीं होती या फिर नहीं गिरती, तो वहाँ पर जो है वो आप रूफ के स्लोप को कम कर सकते हैं। तो इस बात का भी आपको ध्यान देना है। इसी के साथ साथियों, आपको जो है वो रूफ को एक्सटेंड करना है लगभग तीन फीट, जिसे हम टेक्निकल टर्म में छज्जा भी कहते हैं। अगर आप छज्जों को तीन फीट तक एक्सटेंड कर देंगे तो बारिश के समय में जो है वो आपकी लकड़ी की दीवारें जो है वो ख़राब नहीं होंगी, उसमें पानी नहीं लगेगा। तो जब भी आप जो है वो वुडन कॉटेज बनाएं, आपको तीन फीट तक जो है वो रूफ को एक्सटेंड करना है, छज्जे जो हैं वो वहाँ पर प्रोवाइड करने हैं, इस बात का भी आपको ध्यान रखना है। और सबसे इम्पोर्टेंट बात देखिए, जब भी आप लकड़ी का इस्तेमाल कर रहे हैं, इसी के साथ साथ आपको जो है वो टर्माइट सॉल्यूशन का इस्तेमाल करना है। कौन सा टर्माइट सॉल्यूशन आपकी वुडन कॉटेज के लिए ठीक रहेगा, लकड़ी के लिए ठीक रहेगा, उसके बारे में अलग से एक वीडियो बनाई जाएगी, उसमें डिटेल में आपको जानकारी दी जाएगी। लेकिन बस आपको इस वीडियो में यही बताना चाहता हूँ कि आपको टर्माइट सॉल्यूशन का इस्तेमाल ज़रूर करना है ताकि दीमक जो है वो आपकी लकड़ी को ख़राब ना करें। तो साथियों, ये थी वुडन कॉटेज से जुड़ी हुई महत्वपूर्ण जानकारी। अगर आज की जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो Positive Builder YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि इस तरह की महत्वपूर्ण जानकारी आपको समय पर मिलती रहे। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, आपका दिन शुभ हो, धन्यवाद।